प्लास्टिक और कोस्मेटिक सर्जिल लोग देख सकते हैं कि यह जो हमारा फिमेल प्रिशत आई है इनका स्कान दोनों साइज में बहुत बड़ा हो गया है इतना बड़ा स्कान लेका इनको प्राब्लेम हो रहा है काम करने में भी सब कुछ करने में भी तो इसके लिए हम hayır mily dot को मार्क किया दो साइब में हम लोग ब्रेश को मैरीडियान को मार्क पेल्ड होगा यह अरिक लिए डुलीव घुथे अीए यह जो निपल अधे छे ६्रेसरिया निचे और आ ब्रेसरदे करें खुए है वह Music station लाइब इतना पार्ट की ब्रेस निकल जाएगा और यह जो निपिल अगला है उपर आ जाएगा ठीक है तो यह हमारा मार्टिंग तो चार दिम पहले हम लोग इन जो फिमेल पेशन हैं इनका ब्रेस रिडरक्शन किया था अभी देखिए ब्रेस जहां नीचे तक था तो इतना अच्छ हम लोग देख रहे हैं अभी थोड़ा सा इनका सुजन है कि अभी अभी सर्जरी है तो अभी इडिमा रहेगा तो यह जो सुजन है यह औरो दो से तीन माईने में धिरे-जिरे काम हो जाएगा और टीशू अरो सेटल होगा तो अरो आच्छा लूक आएगा और नेचरल रू करने में बहुत तक्रीफ होता था तो उनका तो काफी बड़ा प्रेश था दुनों साइड में लागभाग हाईगे जी के असपास टीशू निकला था तो सर्जरी तो हम पुरा सून का थिकिया वेभूस का थिकिया उनको दो दीन भर्टी भी राखा था हस्पीटार में तो यह जो सर्जरी हुआ कुछ पता चला था तो उसके बाद आपको लेड़की ने आपको क्या बुला एक्सपीरेंस की किकना दर भुआ या किकना तक्रीफ बहुने कुछ बोला था आपको तो यहां बहुत अच्छा इस्टाब भी अच्छा है आपको तो बहुत ही अच्छा है मैं तो 15 साल चाहीं कर रहा हूं तो हमने इस इनका लेंकी जो है उनका सज्टारी किया था कापी बड़ा हो गया तबलेश्ट कर साइज ठोटा काल दिये हैं और उनको का क्लिफ जो था वह भी रिलीव मिल गया है और उनको का एक्सपीरियंस भी हम ले लिए उनका पीता जी का एक्सपीरियंस